हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग gk gs के टॉप थर्टी प्रश्नों को कवर करने वाले हैं, जो कि बहुत सारे ऐसे एग्जाम है जहां पर ये सभी क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यदि आप किसी भी एग्जाम से तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आज के यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैंने इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन कवर कराए हैं ये सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के क्वेश्चन है जो कि एग्जामों में पूछे जाते हैं और आने वाले हर एक एग्जाम में आपको इन सभी क्वेश्चन देखने के लिए अवश्य मिलेंगे, ठीक है। इसलिए आपसे मेरा एक ही रिक्वेस्ट रहेगा कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा और आपको बताना है कि आप तीस क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन है जिसका आंसर आप सही सही जान रहे हैं, इसका स्कोर जो है ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखना है, ठीक है। तो चलिए टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहला प्रश्न जो कि आपके स्क्रीन पर है दोस्तों कि भारत का राष्ट्रीय पुस्तक कौन सी। दोस्तों भारत की राष्ट्रीय पुस्तक की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा दोस्तों संविधान। जी हाँ दोस्तों, संविधान जो है ये भारत का राष्ट्रीय पुस्तक है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों संविधान से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों यदि बात करें कि संविधान जो है ये बनकर कब तैयार हुआ था, तो छब्बीस नवंबर, ठीक है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में दोस्तों संविधान जो है ये बनकर तैयार हो गया था, ठीक है। लेकिन यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि संविधान को लागू कब किया गया था, तो 26 जनवरी 1950 ईस्वी को दोस्तों संविधान को लागू किया गया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और इसे बनने में टोटल कितना समय लगा था, तो दो साल ग्यारह माह अट्ठारह दिन का समय लगा था, तो इससे भी आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा गया है कि लाल अंगूर किस देश में पाया जाता है। दोस्तों ये जो लाल अंगूर है ये इनमें से कौन से देश में पाया जाता है, भारत, जापान, ब्रिटेन या फिर श्रीलंका। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी, जापान। जी हाँ दोस्तों, जापान में लाल अंगूर पाए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में तेजाब कहाँ पाया जाता है। दोस्तों ये मनुष्य के शरीर में तेजाब होते हैं, ये यहाँ कहाँ पर पाया जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा पेशाब, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि शरीर का कौन सा अंग आग में भी नहीं जलता। दोस्तों शरीर का ऐसा कौन सा अंग अंग है जो कि आग में भी नहीं जलता है, नाखून, मस्तिष्क, नाक या फिर कान। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ये नाखून। जी हाँ दोस्तों, नाखून जो है ये आग में भी नहीं जलता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि किस देश में बर्फ से बिजली पैदा की जाती है। यानी आपको बताना है दोस्तों ऐसा कौन सा देश है जहां पर बर्फ से बिजली का उत्पादन किया जाता है, चीन, जापान, अमेरिका या फिर रूस। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, अमेरिका। जी हाँ दोस्तों, अमेरिका दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जहां पर बर्फ से बिजली का उत्पादन किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न जो कि काफी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस देश में साइकिल चलाने के लिए लाइसेंस की भी लेना पड़ता है। यानी दोस्तों ऐसा कौन सा देश है जहां पर साइकिल चलाने के लिए आपको लाइसेंस की आवश्यकता होती है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, इजराइल। जी हाँ दोस्तों, इजराइल दुनिया का मात्र एक ऐसा देश है जहां पर आपको साइकिल चलाने के लिए भी लाइसेंस की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि मानव शरीर का कौन सा अंग सबसे बड़ा होता है? दोस्तों मानव शरीर में देखा जाए तो सबसे बड़ा अंग कौन सा होता है? पैर, हाथ, त्वचा या फिर पीठ? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी त्वचा, यानी स्किन जो है दोस्तों ये मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रगान गाने की परंपरा किस देश में शुरू की गई थी? दोस्तों ये जो राष्ट्रगान गाने की परंपरा है ये सबसे स्टार्टिंग में कौन सा देश में इस परंपरा को शुरुआत किया गया था? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी जापान। जी हाँ दोस्तों, जापान में राष्ट्रगान गाने की परंपरा को शुरू किया गया था, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि भारत का राष्ट्रगान कौन सा है तो जन गण मन, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि मानव का कौन सा अंग जन्म से मृत्यु तक नहीं बढ़ता? दोस्तों यानी आपको बताना मानव का ऐसा कौन सा अंग है जो कि जन्म से लेकर के मृत्यु तक उसमें कोई भी वृद्धि नहीं होता है, यानी बड़ा नहीं होता है। तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आंख। जी हाँ दोस्तों, मानव का आंख एक ऐसा अंग है जो कि जन्म से लेकर के मृत्यु तक इसमें कोई भी डिफरेंट नहीं आता है, ये उतना ही बड़ा रहता है, ठीक है, यानी ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि चांद पर अब तक कितने लोग जा चुके हैं? दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चांद पर बात करें कि चांद पर अभी तक कितने लोग जा चुके हैं, दस, पंद्रह, आठ या फिर बारह। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी बारह। जी हाँ दोस्तों, चांद पर अभी तक बारह लोग जा चुके हैं। यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि चांद पर पहली बार कौन गया था, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नील आर्मस्ट्रॉन्ग, ठीक है, नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो कि एक अमेरिकन व्यक्ति थे, इन्होंने चांद पर पहला कदम रखा था। और कब गए थे दोस्तों? तो बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, ठीक है, बीस जुलाई 1969 में गए थे दोस्तों अपोलो 11 मिशन के तहत, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि भारत में किस नदी में सोना मिलता है? दोस्तों भारत का ऐसा कौन सा नदी जहां पर सोना मिलता है? कृष्णा नदी, गंगा नदी, गोरा गोदावरी नदी या फिर स्वर्ण रेखा नदी? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी स्वर्ण रेखा नदी, एक ऐसा नदी जहां पर सोना भी मिलता है, ठीक है, यानी ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि कच्चे फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों आपको बताना है इनमें से कौन सा जो कच्चे फल होते हैं उसे पकाने के लिए इनमें से कौन सा गैस का प्रयोग किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी एथिलीन। जी हाँ दोस्तों, एथिलीन का प्रयोग किया जाता है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एथिलीन। दोस्तों यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन बताए जा रहे हैं ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको हर एक क्वेश्चन को अच्छी प्रकार से पढ़ लेना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि बल्ब का तंतु किस धातु से बना होता है? दोस्तों बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो बल्ब का तंतु होता है ये कौन सा धातु का बना होता है? तांबा, लोहा, टंगस्टन या फिर चांदी। तो राइट आंसर हो, हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी टंगस्टन, ठीक है। दोस्तों मैं यहाँ पे एक और क्वेश्चन ऐड करना चाहूंगा, यदि आपसे क्वेश्चन में पूछा जाए कि बल्ब का आविष्कार किसने किया था, ठीक है, तो बल्ब का आविष्कार दोस्तों किसने किया था? तो थॉमस अल्वा एडिसन, ठीक है, थॉमस अल्वा एडिसन के द्वारा दोस्तों बल्ब का आविष्कार किया गया था, ये भी आपको याद रखना है।
अगला प्रश्न है कि एक पैसेंजर एरोप्लेन में कितने लोग बैठ सकते हैं? दोस्तों एरोप्लेन को कई कैटेगरीज में बांटा गया है दोस्तों, लेकिन पैसेंजर एरोप्लेन की बात करें तो इसमें टोटल कितने लोग बैठ सकते हैं? तो राइट आंसर हो, हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आठ सौ तिरपन, ठीक है, आठ सौ तिरपन लोग बैठ सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में कुल कितने रेलवे स्टेशन है? दोस्तों भारत में बात करें टोटल कितने रेलवे स्टेशन है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी आठ हज़ार तीन सौ छब्बीस, ठीक है। दोस्तों रेलवे स्टेशन धीरे हर एक दिन मतलब कि देखा जाए तो लगातार धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन वर्तमान समय में बात करें तो आठ हज़ार तीन सौ छब्बीस रेलवे स्टेशन है, यानी option number D right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है कि भारत में इंटरनेट की शुरुआत किस कंपनी ने की थी? दोस्तों आपको बताना है भारत में इंटरनेट का जो शुरुआत किया गया था ये इनमें से कौन सा कंपनी के द्वारा किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बीएसएनएल, ठीक है। बीएसएनएल ने दोस्तों इंटरनेट का शुरुआत किया था, यानी ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि एम्बुलेंस को हिंदी में क्या कहा जाता है? दोस्तों ये जो एम्बुलेंस होता है इसे हिंदी में क्या कहते हैं? एम्बुलेंस, रोग गाड़ी, बीमारी वाहन या फिर रोगी वाहन? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी रोगी वाहन। जी हाँ दोस्तों, एम्बुलेंस को हिंदी में रोगी वाहन कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि फ्रिज में कौन सी गैस से पानी ठंडा होता है? दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ये जो फ्रिज में जो होता है पानी ठंडा, ये कौन सा गैस होता है उसमें, ये आपको बताना है, ठीक है। हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, अमोनिया या फिर ऑक्सीजन। तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे अट्ठारह का ऑप्शन नंबर सी अमोनिया। जी हाँ दोस्तों, फ्रिज में अमोनिया गैस होता है जिसके कारण कोई भी चीज़ ठंडा हो जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में पहला कंप्यूटर कहाँ बनाया गया था? दोस्तों भारत में बात करें कि पहला कंप्यूटर जो बनाया गया था ये कहाँ पर बनाया गया था, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी बेंगलुरु में, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में किस शहर में जंतर मंतर मंदिर स्थित है? दोस्तों भारत के कौन सा ऐसा शहर है जहां पर जंतर मंतर मंदिर स्थित है? तो सही उत्तर हो जाएगा दिल्ली, ठीक है। दिल्ली में दोस्तों जंतर मंतर मंदिर स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है कि किस देश में इनकम टैक्स नहीं लगता? यानी दोस्तों आपको बताना इनमें से कौन सा देश है जहां पर इनकम इनकम टैक्स नहीं लगता है? तो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ये यूरोप, ठीक है। यूरोप में दोस्तों इनकम टैक्स नहीं लगता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे सस्ता शहर कौन सा? दोस्तों भारत में देखा जाए सबसे सस्ता शहर तो हैदराबाद और तेलंगाना, ये दोनों काफ़ी ज़्यादा सस्ता शहर है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा दोनों, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मलेरिया रोग सबसे पहले कहाँ पाया गया था? दोस्तों मलेरिया रोग देखा जाए तो सबसे पहले कौन सा देश में पाया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा अफ्रीका में, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा अफ्रीका।
अगला प्रश्न है कि कौन सी सब्जी खाने से बाल झड़ना रुक सकता है? दोस्तों ऐसा कौन सा सब्जी है जिसको खाने से बाल झड़ना रुक सकता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, पालक। पालक खाने से दोस्तों बाल झड़ना रुक सकता है, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दुनिया का सबसे सस्ता फल कौन सा? दोस्तों दुनिया में देखा जाए सबसे सस्ता फल कौन सा है तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, केला। ठीक है, केला जो है दोस्तों जो कि सबसे सस्ता फल है। अगला प्रश्न है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में कुल कितने राज्य हैं? दोस्तों अमेरिका में बात करें टोटल कितने राज्य हैं संयुक्त राज्य अमेरिका में, तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 50 राज्य हैं। और भारत में बात करें तो भारत में टोटल कितने राज्य हैं दोस्तों, तो 28 राज्य हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है कि किस समुद्र में मछलियां नहीं पाई जाती? दोस्तों आपको पता है इनमें से कौन सा ऐसा समुद्र है जहां पर मछलियां नहीं पाई जाती है? तो मृत सागर दुनिया का एकमात्र ऐसा समुद्र दोस्तों सागर है जहां पर मछली नहीं पाए जाते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पोलियो रोग किसके कारण होता है? दोस्तों जो पोलियो रोग है ये इनमें से किसके कारण होता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये विषाणु के कारण दोस्तों पोलियो रोग होता है, यानी ऑप्शन नंबर ये सही आंसर हो जाएगा विषाणु। अगला क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि मनुष्य में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? दोस्तों मनुष्य में ये जो आयोडीन की कमी से इनमें से कौन सा रोग होता है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, घेघा। ठीक है, घेघा रोग दोस्तों मनुष्य में आयोडीन की कमी से होता है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है? दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखेगा कि विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है। और दोस्तों आप तीस क्वेश्चन में से कितने ऐसे क्वेश्चन थे जिसका आंसर आप सही सही कर पाए, इसका आंसर ईमानदारी पूर्वक कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर लिखे। ठीक है, और इसी तरह और भी आप स्टैटिक gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जानना चाहते हैं दोस्तों तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से उन्हीं सभी क्वेश्चन को कवर कराया जाते हैं जो कि आपके एग्जाम्स के लेवल के होते हैं, जो कि एग्जामों में पूछे जाते हैं। ठीक है, तो फिर से हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।